नमस्कार मैं सुनीता अपने चैनल जी की चैनल रेश्पी में आपका स्वागत करते हूं आपने अंडे तो हजार बार रिखाए होंगे और हमेशा आमलेट उबले अंडे और मैं अंडे का ऐसा नास्ता लेके आई हूं जिससे आपकी बच्चे वेजिटेबल बिखा लेंगे हमको पता भी नहीं लगेगा तो स्टार्ट करते हैं अपनी नई रेश्पी एक बाइट बनाने के लिए हमने यहां चार अंडे लिए चार अंड को हम इसके से पाउल में तोड़ लेते हैं अब चार अंडों के हिसाब से हम इसमें डाल देते हैं नमक यह अदर चमच चिली फ्लेक्स अब इन सब को हम अच्छे से फैट लेते हैं अंडों को अंडों को अच्छे से फैट लेए अब रखते साइट में अब करते दूसरा काम यहां हमने गैस पर एक पैन रखते हैं पैन में हमने छोटा चमच तेल डाला हैं तेल हमारा गरम हो गया हमने यह चोटे साइट की एक प्याज थी जिसको हमने बिल्कुल बारिक बारिक आट कारे साइफ में जादा नहीं पकाना है ताफ में ढूल देंगे हरी मीची और और ये भी प्याज के साथ ही बूल लेते हैं हमें प्याज का जादा अपार ज़्याज नहीं करना है अलका साही पकाना है दूspel प्याज हमारी पक गई है अब डाल देंगी है हमने आदी गाजर को बिल्कुल छोटे टुकडो में काटा है उसको भी डाल देते हैं साथ में ये फूलगों भी है जो दो चम्मच सभी सब्जया हमें दो दो चम्मच लिए हैं इन सबको डालकर बूल लेते हमें इनको ज्यादा गलाना नहीं हुआ हलका सा इसमें करंची पन रही हमें इनको पकाना है जैस की फिलेम हमने मीजयम कर रखिए और मीजयम ही फिलेम पे इस सब्जयों को पका लेंगे डालेंगे सब्जी के अकड़ी नमक क्योंकि हमने अंडों में नमक डाल दिया था इतलिए सब्जी के हिसाब से ही अब हम नमक डालेंगे और इसमें डालेंगे आदा चमच काली मिर्ची का पाउडर और इन सब को अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे हमें एक से मुनेट के लिए पकाना है ज़्याद हमें इसको नहीं गलाना है यह हमारी सब्जी पकड़ घ्यार हो गSure है अब गस कर देंगे बन और इसको अपने अंडे के बैटर में डाल देंगे हम दार्यक्त से अंडे के बेटर में डाल देंगे और इसको मिक्स कर देंगे उच में डाल देंगे थोड़ा सा हरा दनिया और हरी तनियों को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे यह हमने लिए अपे पेन अज हम अपे पेन में बनाएंगे इसको तो इसमें डालेंगे समें एक आदा आदा चमट तेल ज्यादा तेल नहीं लगेगा अब ब्रस की सहता थे इसको चरोय फेला देंगे इसमें अपने अंडे को जो हमने बैटर त्यार क्या था उसको थोड़ा थोड़ा फिल्ट कर देंगे इसमें थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे जिसे कि फूलेगा भी अभी अब हम इसको गैस पर रख देते हैं हमने गैस ओन कर दी है मीड्य माच पर हमसे पांच मिनट के लिए तीन मिनट के लिए इची तरे पकाएंगे तीन मिनट हो गया है बीच में से यह पहले पक जाता है तो हम पहले बीच का ही पलट लेते हैं कि यह दो हमने वे अभी आगपलहर है पलट लेते हैं आप पीची की सेट हमें ज़्यादा नहीं पकाना है आप दीख सकते हैं यह तो अरड़ी पक चुके है यह अन्डे के हैं तो जल्दी पक जाते हैं इनको ज़्यादा समय नहीं लगता और खाने में यह पहुत ही टेस्टी लगते है यह हमारी एक बाइट बनकर रेडी हो गई ह अब हम इनको निकाल लेते हैं हमने सभी एक बाइट निकाल लेते हैं यह हमारी सभी एक बाइट बनकर रेडी हो गई है अब बहुत ही अच्छी बनी है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है हम आपको एक तोड़की भी दिखा लेते हैं अंदर से भी अच्छे से पक गया अंड़ा सारी सब्जा तो पहले ही पकी थी मात पांच मिनट में बनने वाले यह नास्ता खाने में बहुत ही तेस्टी लगता है कि अच्छी अच्छी लगता है